नमस्कार, मैं शिवेंद्र सिंह अधिकारी, अनुदेशक, व्यवसाय ड्राफ्ट्समैन सिविल, राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान चारबाग लखनऊ। आज मैं आपको व्यवसाय ड्राफ्ट्समैन सिविल की के प्रथम वर्ष के पाठ्यक्रम से Roofs के बारे में प्रशिक्षण प्रदान करूँगा। Roofs बेसिस फॉर्म्स हैं इसके, पहले हम जानते हैं बेसिक फॉर्म क्या होते हैं। इंट्रोडक्शन या परिचय पहले जान लेंगे हम। छत जो होती है इमारत का एक टॉप मोस्ट हिस्सा होता है या ऊपर का भाग होता है, जो हमें जो संरचनात्मक मेंबरों पर जो है सपोर्टेड रहता है, यानी दीवार पे या अन्य कोई ऐसा भाग है जिसके द्वारा छत को सपोर्ट किया गया हो तो उसे संरचनात्मक मेंबर हम कहते हैं। इस छत को हम कवरिंग पदार्थों से कवर कर सकते हैं। किसी प्रकार का भी कवरिंग पदार्थ हम यूज़ कर सकते हैं, मेटल, स्टोन या टाइल्स, खपरेल, तो उन्हें हम कवरिंग पदार्थ कहते हैं। मुख्य रूप से छत का निर्माण हम लोग ट्रस, पोर्टल्स, बीम, स्लैब, गुंबद आदि प्रकार से विभिन्न आकार या प्रकार से हम लोग कर सकते हैं। कवरिंग पदार्थों के रूप में हम AC sheet, GI sheet, tiles, लकड़ी का भी प्रयोग कर सकते हैं। यदि हम इसकी डेफिनेशन की बात करते हैं तो एक इमारत के ऊपर प्रदान की गई सबसे ऊपरी ढकी हुई संरचना जिसे, जिसका निर्माण हम बारिश, बर्फ, सूरज और हवा से बचाव के लिए करते हैं, उसे हम रूफ या छत कहते हैं। एलिमेंट ऑफ रूफ, छत के भाग कह सकते हैं हम। सबसे पहले स्पान होता है। दो दीवारों के बीच की जो आंतरिक दूरी होती है उसे हम स्पान कहते हैं। ये दो दीवारें हैं हमारी, इसके ये बीच की दूरी है तो ये हमारा स्पान कहलाएगा। ये कमरे के साइज़ या चौड़ाई को भी हम स्पान कह सकते हैं। उसके बाद आता है राइज।
राइज वॉल प्लेट से रिज के ऊपरी बिंदु के बीच की ऊर्ध्वाधर दूरी या वर्टिकल डिस्टेंस जो होती है वो राइज कहलाती है। यानी जो हमारी वॉल प्लेट है वो यहाँ पे कहीं लगी होगी इस जगह पे, इस, इससे यहाँ से इसके रिज तक का जो टॉप का ये डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस हमारा जो है राइज या उठान कहलाता है छत का। उसके बाद राफ्टर्स रिज से ईव्स तक सपोर्ट के लिए लगाए जाने वाले लकड़ी के जो एलिमेंट्स होते हैं वो राफ्टर कहलाते हैं। जैसे कि इसमें हम देख रहे हैं ये दो साइड जो हैं, ये दो राफ्टर लगे हैं, यहाँ पे इनको हमने कॉमन राफ्टर नाम दिया है, तो इन्हें हम राफ्टर कहते हैं। ये रिज जो है यहाँ से यहाँ तक, ये ईव बोल्ट तक इसका जो है ये लगे होते हैं। इन्हें हम लकड़ी की कड़ी भी कह सकते हैं। उसके बाद कॉमन राफ्टर, जैसा कि अभी हमने बताया, कॉमन राफ्टर रूफ कवरिंग को सपोर्ट करने के लिए, यानी रूफ कवरिंग जो लगी होती है ऊपर उसको सपोर्ट करने के लिए लकड़ी की छोटी जो कड़ियाँ लगी होती हैं उन्हें हम कॉमन राफ्टर कहते हैं और इन्हें ईव्स से रिज तक लगाया जाता है। जैसा कि इसमें दिख रहे हैं ये सब कॉमन राफ्टर लगे हैं हमारे ये पूरी छत पे, तो ये रूफ कवरिंग को सपोर्ट करते हैं। उसके बाद principal rafter, principal rafter purlins को सपोर्ट करने के लिए जो है हम मुख्य राफ्टर या प्रिंसिपल राफ्टर का प्रयोग करते हैं। जो ये छोट राफ्टर लगे इनके नीचे जो डॉटेड लाइन में दिख रहा है ये हमारा प्रिंसिपल राफ्टर कहलाता है। उसके बाद जैक राफ्टर आता है। ये जैक राफ्टर कॉमन राफ्टर्स से छोटे होते हैं और ईव्स से वैली तक इनका प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे जैसे ये लगे हैं ये सब हमारे जैक राफ्टर हैं। और उसके बाद आता है हिप राफ्टर। हिप राफ्टर दो ढलानों के जंक्शन पर लगाई जाने वाली कड़ी, ये हिप राफ्टर कहलाती है। यहाँ से यहाँ तक ये कड़ी लगी है जो, ये सब हिप राफ्टर कहलाती है हमारी। उसके बाद बैटन, लकड़ी के फ्लेंक्स या तख्ते होते हैं ये छोटे, जिनके ऊपर हम रूफ कवरिंग को फिक्स करते हैं। यानी ये जो राफ्टर हैं इनके ऊपर हम प्लैंक्स को फिक्स करते हैं, जिससे जिसके ऊपर फिर हम रूफ कवरिंग को लगाते हैं और रूफ कवरिंग को सपोर्ट प्रदान करते हैं। उसके बाद क्लीट क्लीट लकड़ी के छोटे छोटे गुटके होते हैं जो राफ्टर, प्रिंसिपल राफ्टर या वैली राफ्टर को सरकने से या नीचे खिसकने से रोकते हैं, उनको हम क्लीट्स कहते हैं। लकड़ी के छोटे पार्ट या टुकड़े होते हैं, इनको हम पेंच या कीलों की मदद से कसते हैं। उसके बाद पिच, छत की ढाल का सतह से जो कोण बनता है, ढालू सतह का क्षैतिज समतल के साथ जो कोण हम बनाते हैं उसे हम पिच कहते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं, तो ये अगर ये समतल सतह है हमारी, तो यहाँ पे जो एंगल बनेगा 30 डिग्री, 40 डिग्री या 35 डिग्री, ये जो है हमारा पिच या ढाल कहलाती है छत की। उसके बाद परलिन, कॉमन राफ्टर एवं रूफ कवरिंग को सहारा देने के लिए मुख्य राफ्टर के ऊपर लगाए गए जो लकड़ी के मेंबर होते हैं वो परलिन्स कहलाते हैं। उसके बाद ईव बोल्ड, ईव बोल्ड दीवार की सतह से दूर जो छत का प्रोजेक्शन होता है या छत दीवार से जितनी बाहर निकली होती है उसके लिए लकड़ी के हम बोल्ट्स लगाते हैं छत के किनारे पे या प्रोजेक्शन पे, और राफ्टर के किनारों को ढकने के लिए उसका प्रयोग किया जाता है, उसे हम ईव बोल्ट कहते हैं। जैसा कि इसमें ये साइड में ये झुका हुआ बाहर निकला हुआ प्रोजेक्टेड पार्ट है, इसके साइड में एक लकड़ी का प्लेंक लगा हुआ है, पतला सा 15 से 20 सेंटीमीटर ऊंचा होता है चौड़ाई में, तो उसे हम ईव बोल्ट कहते हैं। उसके बाद वैली, दो ढलान जब एक साथ मिलते हैं तो एक इंटरनल कोण बनता है या आंतरिक कोण बनता है, तो उसे हम वैली कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे ये बना भी है और इसका जो ये तिकोना भाग है यही हमारा वैली कहलाता है। Wall plate, wall plate common rafter को फिक्स करने के लिए हम लोग दीवार की ऊपरी सतह पर एक लकड़ी की बल्ली लगाते हैं या लकड़ी की कड़ी लगाते हैं। उस कड़ी पे हम पूरी छत को कसते हैं और वो कड़ी जो है दीवार पे कसी रहती है, तो उसे हम वॉल प्लेट कहते हैं। जो ये पूरा छत का आवरण है वो उसी जो है वॉल प्लेट पे कसा होता है, जिससे हवा का दबाव सह सके, वो हवा में उड़ ना सके या दाएं या बाएं तरफ शिफ्ट ना हो, उसके लिए हम वॉल प्लेट का इस्तेमाल करते हैं। बर्ज बोल्ड लकड़ी का तख्ता होता है एक छोटा सा, जिस पे अंतिम किनारे पर गैबल एंड पर इसे हम लगाते हैं।
उसे हम बर्ज बोल्ट कहते हैं। ये किनारे पे लगा रहता है इस तरह से बर्ज बोल्ट, ये इसमें यहाँ पे बना भी है। और उसके बाद बर्ज ढालू छत की टाइल्स आदि के जो गेबल भाग के आगे प्रक्षेप निकला रहता है, निकले रहते हैं, उसके जो किनारे होते हैं उनको हम वर्ज कहते हैं। इसी के जो किनारे बाहर निकले हैं, एक्स्ट्रा जो रूफ कवरिंग के भाग होते हैं, जैसे टाइल्स है या जीआई सीट है, वो बाहर निकली रहती है, तो उसे हम वर्ज कहते हैं। गेबल ढालू छत की दीवार का ऊपरी अंतिम ट्रायंगुलर भाग जो है गेबल कहलाता है। जो इसका अंतिम पार्ट है ऊपर का टॉप का, ये गेबल कहलाता है, तिकोना भाग। उसके बाद टेम्पलेट आता है। टेम्पलेट एक पत्थर का या आ, किसी और पदार्थ का ब्लॉक, आयताकार ब्लॉक होता है, जिसे हम दीवार पर एक बड़े क्षेत्र में रखते हैं, जिससे वो बीम के या के भार को या ट्रस के भार को जो है दीवार पे जो है ज़्यादा दूरी पे या ज़्यादा एरिया पे ट्रांसफ़र करता है, जिससे उस पर एक पॉइंटेड लोड नहीं आता है नीचे और वो दीवार क्रैक होने से या झुकने से बच जाती है। उसके बाद क्लीट लकड़ी के छोटे छोटे गुटके होते हैं, जिन्हें हम परलिन्स पे या राफ्टर आदि पे उनके नीचे की तरफ जो है कस देते हैं, जिससे परलिन या राफ्टर जो है खिसकने से हमारे बच जाते हैं या वो शिफ्ट नहीं होते हैं, उन्हें हम क्लीट कहते हैं। उसके बाद अब हम क्लासिफिकेशन की बात करते हैं, वर्गीकरण रूफ की। तो छतों को हम मुख्य रूप से तीन भागों में बांटते हैं, जिसमें पहला हमारी जो छत होती है वो पिच्ड रूफ होती है या ढालू छत होती है, दूसरा फ्लैट और टेरेस्ड रूफ होती है, और तीसरा जो है हमारी कर्व रूफ होती है। तो हम यहाँ पे केवल अभी इस टॉपिक में पिच्ड रूफ की बात कर रहे हैं, फ्लैट रूफ और कर्व रूफ की बात बात हम जो है नेक्स्ट टॉपिक में करेंगे। तो पिच्ड रूफ एक ढलान वाली छत को हम पिच्ड रूफ से जानते हैं। ये छतें जो है अलग अलग प्रकार की होती हैं, जिसमें सबसे पहले हमारा लीन टू रूफ आता है। लीन टू रूफ यानी इसको एक पाखी छत भी हम कहते हैं, इस नाम से भी हम उसे जानते हैं। यह सबसे इजी और सरल प्रकार की जो है छत होती है और इसको बनाना भी आसान होता है। इसका प्रयोग हम छोटे कमरों या बरामदे की छतों हेतु करते हैं। इस छत में केवल एक ही साइड ढाल होता है। इधर की हाइट हमारी जैसे पाँच है और इधर की हाइट हमारी जो है तीन मीटर है। तो इसका जो स्लोप है वो केवल वन साइड है, एक तरफ़ की ढलान है इसकी, इसलिए इसको हम एक पाखी छत या लीन टू रूफ कहते हैं। उसके बाद आती है गैबल रूफ। गैबल रूफ यह एक कॉमन टाइप की छत होती है और सामान्यतः ये बहुत जगह या बहुत घरों में, आवासों में प्रयोग की जाती है। ये छत ये जो है दो तरफ़ ढाल करके बनाई जाती है या हम ये कह सकते हैं कि इसका ढाल दो दिशाओं में होता है। दोनों ढाल पर दोनों ढाल जो है हमारे उसके एक रिज पर आकर मिलते हैं। ये जो ऊपर का टॉप का पॉइंट है, ये रिज कहलाता है। तो ये दोनों रिज पर इधर का भी स्लोप, इधर का भी स्लोप, दोनों साइड का आकर एक रिज पर आके मिलता है। इसलिए इसे गैबल रूफ कहते हैं, क्योंकि एक इसमें जो एंड बनता है ये गैबल टाइप का एक त्रिभुजाकार आकृति बनती है, इसलिए इसको गैबल रूफ हम कहते हैं। उसके बाद आता है हिप रूफ। हिप रूफ छत इस जो है इसके जो आ, स्लोप होता है वो चारों साइड होता है, चारों साइड इसको स्लोप दिया जाता है। इस प्रकार की छत में चार दिशाओं में स्लोप या ढाल हम लोग बनाते हैं और अंतिम फेस पर जो होता है एक ढालदार या कहें हम स्लोप के आकार का एक त्रिभुज बनता है, जो इसमें यहाँ पे ये दिख रहा है, ये इसलिए इसको हम हिप रूफ कहते हैं। गैम्बलर रूफ, ये छत गैबल छत की तरह ही होती है, परंतु इसका ढाल जो है हम दो दिशाओं में देते हैं। और इस दूसरा इसकी खासियत ये होती है कि इस छत को ढाल के बीच में हम ब्रेक देकर बनाते हैं। यानी एक तो इसकी ढाल दो दिशाओं में होती है, इधर और इधर, और दूसरा इसमें जो हमने ढाल दिया पहले एक यहाँ से यहाँ तक अलग एंगल का ढाल दिया हमने, फिर इसके ऊपर आधे दूरी से यहाँ तक का जो हमने स्लोप दिया वो अलग एंगल का स्लोप दिया, तो इसे हम गैम्बलर रूफ कहते हैं। उसके बाद मैंसर्ड रूफ और कर्व्ड रूफ। मैंसर्ड रूफ और कर्व्ड रूफ का जो स्लोप होता है, हिप रूफ की तरह ही जो है चारों तरफ़ और चारों दिशाओं में बनता है। प्रत्येक ढाल के बीच में हम इसमें स्लोप में ब्रेक भी देते हैं। जैसा कि हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसमें हमने दो बार इसको जो है, पहले यहाँ से यहाँ तक का जो हमारा स्लोप था वो अलग था और उसके बाद फिर इसका स्लोप का एंगल हमारा अलग है। तो ये मैंसर्ड और कर्व्ड रूफ कहलाती है। और उसके बाद आता है डेक रूफ। इस प्रकार की छत में चारों साइड से हिप रूफ की तरह ही हम लोग स्लोप देते हैं, परंतु इसमें छत का जो टॉप भाग होता है वो डेक के आकार का या समतल आकृति का बनाया जाता है। ये आकार हमारा समतल है, फ्लैट है और इधर जो है चारों साइड से इसके हमने स्लोप दिया है, तो ये डेक रूफ कहलाती है हमारी। उसके बाद हम क्लासिफिकेशन की बात करते हैं या वर्गीकरण की बात करते हैं, तो उसमें ये छतें फिर अलग-अलग प्रकार की होती हैं। पहले हम डेफिनेशन की बात करते हैं। जब हम किसी समतल से 10 डिग्री से अधिक के कोण पर किसी दिशा में झुकाकर छत का निर्माण करते हैं तो वो छत जो है ढालू छत कहलाती है। और टाइप्स ऑफ पिच्ड रूफ की अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, तो ढालू छतें को हम मुख्य रूप से तीन भागों में बांटते हैं, सिंगल रूफ, डबल रूफ या परलिन रूफ और तीसरा ट्रस्ड रूफ और फ्रेम्ड रूफ। अब हम पहले one by one single roof की बात करते हैं। इन छतों में केवल एक ही राफ्टर लगा होता है और ये छतें रिज तथा इब्स के सहारे पर टिकी रहती हैं। इन छतों का प्रयोग हम सीमित स्पान पाँच मीटर तक के लिए या पाँच मीटर तक के स्पान के लिए कर सकते हैं। राफ्टर का जो अधिकतम स्पान हम रखते हैं वो ढाई मीटर तक ले सकते हैं। और ये सिंगल रूफ छतें चार प्रकार की होती हैं मुख्य रूप से, लीन टू रूफ और बरामदा रूफ और शेड रूफ प्रकार की एक छत होती है, और दूसरी कपुल रूफ छत होती है, और तीसरी कपुल क्लोज रूफ छत इसमें होती है, और एक कॉलर बीम रूफ इसमें होती है। लीन टू रूफ की बात करें तो इसमें राफ्टर में केवल एक साइड हमारा ढलान होता है या स्लोप होता है। इस इसमें कमरे या बरामदे की एक तरफ़ की दीवार दूसरे तरफ़ की दीवार से जो है जो ऊँची ली जाती है। जैसा कि हम यहाँ पे देख रहे हैं, इधर रूम है हमारा और ये बरामदा है, तो इसका जो रूम की दीवार है ऊँची है और इधर जो है डाउन है, तो ये जो है लीन टू रूफ कहलाती है, यानी एक साइड या एक पाखी छत इसको हम कहते हैं ज़्यादातर। और न जो इसके राफ्टर्स होते हैं उनका ऊपरी सिरा जो है दीवार में लगी वॉल प्लेट से कीलों में जो है की मदद से कसा रहता है और दूसरा सिरा जो है पोस्ट प्लेट जो होती है वो लकड़ी की बल्ली या बरामदे की जो बाहर की दीवार होती है उससे संबद्ध रहती है। जैसे यहाँ पे दिख रहा है ये वॉल प्लेट के साथ ये छत कसी हुई है और यहाँ बाहर एक पोस्ट खंबा या दीवार से बरामदे की ये कसी हुई रहती है। ये बल, यह, ये जो, यह बल्ली जो होते हैं ईंट पत्थर या खंभों से आलंबित रहती है, यानी नीचे से सपोर्ट के लिए उस बल्ली पे जो बरामदे की दीवार होती है उसमें हम ईंट पत्थर या अन्य प्रकार के पोस्ट उस पर लगाते हैं। ये छत जो है इस छत का जो सामान्यतः साइज़ हम स्पान लेते हैं वो दो दशमलव चार मीटर तक ले सकते हैं। इन छतों का प्रयोग बरामदे में हम करते हैं, आउट हाउस में कर सकते हैं, सेट्स के लिए कर सकते हैं। तो लीन टू रूफ एक पाखी छत या एक पाखी प्रकार की छत होती है। उसके बाद नंबर दो, कपुल रूफ। कपुल रूफ इस प्रकार की छत में दो साइड स्लोप होता है और इस प्रकार की छत को हम दो राफ्टरों को या <coughs> दो बल्लियों को आपस में जोड़कर बनाते हैं, जिन, जिनका ढाल जो है रिज के दोनों ओर होता है। ये रिज है हमारा, ये टॉप जो भाग होता है छत का इसको रिज कहते हैं। इसके दोनों साइड इसका ढाल बना हुआ है। राफ्टरों का निचला सिरा दीवालों में जो वॉल प्लेट लगी होती है उसके उसके साथ जो है उसको कीलों की मदद से हम स्थिर कर देते हैं या कस देते हैं। राफ्टरों का को जो है उचित अंतराल पर लगा, लगाकर हम उस पर जो है कीलों की मदद से बैटन्स जोड़ते हैं और उसके ऊपर फिर हम रूफ कवरिंग लगाते हैं। ये बैटन्स लगी हैं और उसके ऊपर ये रूफ कवरिंग हमारी लगी हुई है। यह छत जनरली तीन दशमलव छः मीटर स्पान तक के लिए हम लोग प्रयोग कर सकते हैं। अधिक भार के लिए ये छत उपयुक्त नहीं रहती है और अधिक भार के कारण ये छत जो है बाहर की तरफ जो है इसका गिर जाने का या इनकी दीवालों का बाहर की तरफ फैल जाने का जो है खतरा रहता है, इसलिए इसको ज़्यादा भार वाली छत के लिए प्रयोग नहीं करते हैं हम लोग। उसके बाद कपुल क्लोज रूफ, तानदार दुपाखी छत इसको कहते हैं हम, कपुल क्लोज रूफ को। और ये जो छत है ये कपुल रूफ की तरह ही होती है, लेकिन इसमें क्या होता है, बीच में राफ्टरों को बाहर की तरफ गिरने से रोकने के लिए या उनको टाई करने के लिए, आपस में बांधने के लिए जो है निचले सिरे पर एक टाई बीम इसमें हम लगा देते हैं। जैसे कि ये टाई बीम यहाँ पर लगी हुई है पूरी, इस टाई बीम पे ये दोनों छतों का स्लोप जो है कसा हुआ होता है हमारा। और इस प्रकार की छत को हम चार दशमलव दो मीटर तक के स्पान के लिए प्रयोग कर सकते हैं या अपना सकते हैं। इससे अधिक स्पान के लिए छत की जो रिज व बंधक बीम को एक ऊर्ध्वाधर बोल्ट से, जिसे हम किंग बोल्ट भी कहते हैं, उससे संबद्ध कर सकते हैं। अगर इससे ज़्यादा स्पान लेना हो, इसका जो रिज है इसको हम इस यहाँ से एक बीम या कड़ी से जोड़ के कस देंगे तो ये और बड़े स्पान में इसका प्रयोग किया जा सकता है। इस जो किंग बोल्ट को हम लगाते हैं, इसका मुख्य कार्य जो है, ये जो बीम है, इस बीम को, टाई बीम को झुकने से रोकने के लिए लगाया जाता है इसको। उसके बाद कॉलर बीम रूफ, जब स्पान बढ़ता है हमारा या ज़्यादा बड़ा कमरा या कोई एरिया होता है हमारा स्पान, तो उसमें हम तानदार दुपाखी छत का जो झुकाव होता है उसमें झुकाव आने का खतरा रहता है। तो उसके लिए हम इसे रोकने के लिए, झुकाव को रोकने के लिए हम बंधक बीम राफ्टर के निचले सिरे पर न लगाकर उनको हम राफ्टर के एक बट्टे दो या एक बट्टे तीन भाग पर लगाते हैं। जो टाई बीम हमने अभी नीचे लगाई थी यहाँ पे, उसको अब हमने इसके छत के एक बट्टे दो या एक बट्टे तीन भाग पर लगाया और उससे हमारा क्या हुआ, मजबूती उस छत की बढ़ जाती है। इस उठी हुई बीम को ही हम कॉलर बीम कहते हैं। पहले ये टाई बीम कहलाती थी, नीचे जब ये दीवार पर रखी हुई थी, अब हमें इसको छत के ऊपर जो है जोड़ दिया राफ्टरों के साथ, तो ये अब कॉलर बीम कहलाती है। इस प्रकार की जो छत होती है इसको हम ज़्यादा अधिक ऊंचाई वाली छतों पे जो है प्रयोग करते हैं। कॉलर बीम दो प्रकार की होती है। अगर इसमें एक दो जो है कॉलर बीम लगा दें तो ये सीजर कॉलर बीम भी कहलाती है। इस प्रकार की छत का प्रयोग हम पाँच मीटर तक के स्पान के लिए प्रयोग करते हैं। डबल परलिन रूफ, यदि हम इन छतों को, को जो है दो भागों में हम जनरली बात बांटते हैं। इसके दो भाग होते हैं, राफ्टर और परलिन। परलिन राफ्टर को जो है मध्यवर्ती सहारा देते हैं इसमें, और परलिन दीवार के सिरे को सहारा देते हैं। इस मध्यवर्ती सहारे के कारण राफ्टर का आकार कम हो जाता है। राफ्टर 40 से 60 सेंटीमीटर सेंटर टू सेंटर लगाए जाते हैं। राफ्टर तीन बिंदुओं के सहारे टिका होता है। दीवार के निचले सिरे पर वॉल प्लेट द्वारा हम परलिन द्वारा और रिज बीम द्वारा, ये तीन चीज़ों से वो आपस में टिका रहता है। आज जो प्रशिक्षण मैंने आपको प्रदान किया उसमें मैंने आपको roofs, roof basics form, element of roof, classification of roof, pitched roof, lean to roof, gable roof, hip roof और गैम्बलर रूफ, मैंसर्ड रूफ और कर्व्ड रूफ और डेक रूफ का प्रशिक्षण प्रदान किया। टाइप्स ऑफ पिच्ड रूफ के बारे में प्रशिक्षण दिया, जिसमें single roof, lean to roof, cupola roof और cupola close roof, collar beam roof, double purlin roof के बारे में मैंने आपको प्रशिक्षण प्रदान किया। आज का प्रशिक्षण जो मैंने आपको प्रदान किया उसका संदर्भ मैंने national instructional media institute NIMI की ई बुक से प्रयुक्त किया था। आज का प्रशिक्षण जो मैंने आपको प्रदान किया, मुझे आशा है कि भविष्य में वो आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा। धन्यवाद।